आप लोग, मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आइए आपका वेलकम अपनी YouTube channel Bihari math for you में। जैसा कि मैं आपके सामने फिर से पूरी एनर्जी, ईमानदारी और विश्वास से अपने नेक्स्ट क्लास के उपस्थित हुआ हूँ और आज की क्लास में हम लोग बात कर रहे हैं, जिस तरह से आप अपने ये बोर्ड पर देख रहे हैं कि मैंने सारे क्वेश्चन को जो है स्ट्रक्चर वाला क्वेश्चन है, छायांकित भाग से रिलेटेड क्वेश्चन है, सारे सवाल को मैंने बोर्ड के ऊपर लिख रखा है, सारे सारे का चित्र हमने क्या किया, पाड़ दिया है। और इसी स्ट्रक्चर वे पर हम लोग चर्चा करेंगे कि आपको कैसा कैसा क्वेश्चन पढ़ना है। यानी हम अगर बात करें तो त्रिज्याखंड से रिलेटेड जितने भी चैप्टर पढ़े थे उसी रिलेटेड में जो ये भी क्वेश्चन है उसी अंदाज का ये भी क्वेश्चन है, ठीक है। तो आइए हम लोग समझते हैं ऐसे क्वेश्चन को कैसे बनाते हैं, ऐसे क्वेश्चन को कैसे समझा जाता है। यह क्वेश्चन आपके टेंथ क्लास के एग्जाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है। इसलिए आप पूरी तरह से ध्यान से मेरी बातों को सुनेंगे और अच्छे से इसका जो है बात को समझने के बाद अपने प्रैक्टिस कर लेंगे, क्योंकि यह सारा क्वेश्चन जो है मेरे भाई वो आपके एनसीईआरटी बुक का है, इसलिए आपको नेसेसरी आपका एग्जाम आने वाला है, तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन पर आप जो है काफ़ी अच्छे ढंग से फोकस करें, ठीक है। उम्मीद है कि आप मेरी बात को समझते होंगे, मेरी बात को अच्छे से जानते होंगे और आगे जो है मैं जो बात बताऊंगा उस पर अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो चलिए आप पूरी तरह से फिट हो जाइए, तैयार हो जाइए। और यदि आपने मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया तो प्लीज़ ये सारे काम को कर दें, ताकि मैं पूरी तरह से एनर्जी फुल हो सकूँ, एक अच्छे वे में एक अच्छा कंटेंट दे सकूँ, ठीक है। चलो मेरे भाई, आज के क्लास का हम पहला क्वेश्चन ये रहा, दूसरा क्वेश्चन ये रहा, तीसरा क्वेश्चन ये और ये चौथा क्वेश्चन है। ये सारे क्वेश्चन को यदि आप समझ जाते हैं तो उम्मीद नहीं विश्वास है कि छायांकित भाग से रिलेटेड जितना भी इस तरह का क्वेश्चन आएगा आप चीज़ों को उससे अच्छे वे में समझना आपके लिए आसान हो जाएगा। कैसे कंटेंट कैसा होता है, उससे चीज़ों को बाहर कैसे निकालते हैं और आंसर को हम लोग कैसे बताते हैं, ये सारी चीज़ को जानना आपके लिए आसान होगा। लेकिन एक तरफ मेरी तरफ निगाह होना चाहिए, मेरी तरफ ध्यान होना चाहिए, मेरे वीडियो की तरफ आपको पूरी तरह से एक जो है मतलब केंद्रित होना चाहिए, फोकस होना चाहिए, तभी आप समझ पाएंगे, वरना आपके लिए मुश्किल होगा। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं मेरे भाई। ये कहता है आपके सामने एक वर्गाकार आकृति दे रखा है और इस वर्गाकार आकृति का कोई भी एक साइड जैसे बीसी चौदह सेंटीमीटर है। तो हम लोग का मतलब ये हुआ, अब ये क्वेश्चन से हम ये समझ गए कि यदि कोई स्क्वायर की बात करता है, यदि कोई वर्ग की बात करता है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि वर्ग का कोई एक साइड दिया हुआ तो इसका मतलब सभी साइड दिया हुआ। क्या होता है कि वर्ग का सभी साइड जो होता है बराबर होता है, सभी साइड क्या होता है बराबर। तो ऑलरेडी यदि बीसी चौदह सेंटीमीटर है तो ए बी भी कितना होगा, चौदह होगा। उसी तरह से ए डी भी कितना होगा, चौदह होगा। उसी तरह से सी डी भी कितना होगा, चौदह होगा। इतनी बात तो आप समझ गए होंगे। मैं एक बार फिर से कह देना चाहता हूं कि वर्ग जो होता है सभी भुजा उसका बराबर होता है, सभी कोण 90 डिग्री का होता है। इतनी बात समझ में आ गया। तो हमने देखा कि जब वर्ग का क्वेश्चन में चर्चा था मेरे दोस्त कि एक जो साइड है वो 14 सेंटीमीटर दे रखा है, तो इससे पता ही चला कि वर्ग का पूरा जो चार साइड होता है, चारों साइड का वैल्यू आपके सामने 14 सेंटीमीटर है। इतनी बात समझ गया आ गया।
अब ये कहता है क्वेश्चन कि ये छायांकित जो भाग है, ये भाग का मेरे को एरिया ज्ञात करना है। इस भाग का क्या ज्ञात करना है? एरिया ज्ञात करना है, यानी एरिया बराबर भाग, छायांकित भाग का एरिया बराबर भाग। तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं कि यहाँ पूरा वर्ग का क्षेत्रफल एबीसीडी एक वर्ग है, वो सारे का एरिया अगर निकाल लेते हैं और आपके सामने ये जो दिख रहा है मेरे भाई, इस तरह से जो स्ट्रक्चर दिख रहा है और इस तरह से यहाँ पर ये जो फिगर दिख रहा है, यह एक अर्धवृत्त का पार्ट है। और क्या किसका पार्ट है? अर्धवृत्त का, क्योंकि वृत्त का आधा ही क्या कहलाता है? अर्धवृत्त। तो ये जो नीचे वाला पोर्शन हो गया, ये किसका पार्ट हो गया? अर्धवृत्त का पार्ट हो गया। तो हम कह सकते हैं कि यदि किसी तरह से हम पूरे वर्ग के क्षेत्रफल में से, किसी तरह से हम पूरे स्क्वायर के एरिया में से हम यदि दो अर्धवृत्त का एरिया घटा देते हैं तो यही जो छायांकित भाग आएगा, जो आपको दिख रहा डॉट डॉट वे में आपका मैंने कंसीडर कर रखा है, यहाँ बोर्ड के ऊपर, चित्र के ऊपर, फिगर के ऊपर मैंने शो कर दिया है, ये चित्र, यही भाग का आपको एरिया निकालना है। तो पूरे स्क्वायर के एरिया में से यदि हम वृत्त के एरिया को हम बाहर निकाल लें तो पूरी तरह से मेरे को पता चल जाएगा मेरे भाई कि यह जो है छायांकित भाग का क्षेत्रफल कितना आएगा। उम्मीद है कि आप मौखिक वे में, ओरल वे में, मैंने जिस वे से आपको समझाया आप अच्छे से समझ गए होंगे, कहीं पर कोई टेंशन नहीं है। यदि आप समझ गए हैं तो अब चलिए मेरे साथ आप बने रहें और मैं आपके साथ बनाना शुरू करता हूं। तो अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर मेरे भाई, यहाँ पर लिख देंगे, क्या लिख देंगे, अब हम इसको बनाने जा रहे हैं, यानी छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, छायांकित भाग का क्षेत्रफल के लिए हो जाएगा कि वर्ग का क्षेत्रफल, किसका क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल, यानी वर्ग का क्षेत्रफल और माइनस दो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, माइनस दो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, माइनस दो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। इतना बात समझ में आया कि नहीं आया? मैं बार बार ये कहना चाहता हूँ कि छायांकित भाग का सेंस कब निकलेगा आपका, जब पूरा वर्ग के क्षेत्रफल में से, जब ये पूरा वर्ग का क्षेत्रफल में से दो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल आप हटा देंगे तो पूरी तरह से यह जो निकलेगा छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकलेगा। यदि आपके पास एक सादा पेज होगा, सादा पेज पर इस तरह से आप फिगर ड्रा कर लें और उसके बाद अर्धवृत्त को काट कर आप हटाएंगे तो आपके सामने जो शेष बचेगा मेरे भाई, पूरी तरह से यही जो छायांकित मैंने शो कर दिया वही चीज़ आपका दिखेगा। लेकिन हम जब अब लैंग्वेज पर आधारित है तो इस पर हम लोग कैसे लिखने का तरीका क्या है, तो लिखने का तरीका यही है कि वर्ग के क्षेत्रफल में से हम दो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल घटाएंगे तो यहाँ पर हम पाएंगे कि इसका छायांकित भाग का एरिया निकलेगा। उम्मीद है कि आप समझ गए। अब हम लोग क्या करते हैं कि वर्ग का क्षेत्रफल होता है मेरे दोस्त, तो क्या होता है, भुजा का स्क्वायर। इतना बात तो समझ में आ गया या आ गया।
अब अगला जो होता है वर्ग का क्षेत्रफल जब भुजा का स्क्वायर होता है और दो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, तो एक अर्धवृत्त का क्षेत्रफल मालूम होना चाहिए कि अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर और अर्धवृत्त, वृत्त का आधा क्या होता है अर्धवृत्त, तो अर्ध में हम लोग क्या करेंगे दो से डिवाइड कर देंगे तब उसका अर्धवृत्त का क्षेत्रफल यानी पाई आर स्क्वायर बाई क्या हो जाएगा टू हो जाएगा। इतनी बात तो समझ में आया। मैं एक बार फिर से कह देना चाहता हूं कि अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होता पाई आर स्क्वायर बट्टा टू और वृत्त का क्षेत्रफल होता पाई आर स्क्वायर, तो वृत्त का आधा अर्धवृत्त होता है, इसलिए हम लोग आधा से यानी दो से डिवाइड करते हैं तो किसका एरिया निकलता है आप बोल बताइएगा कि अर्धवृत्त का। इतना बात समझ में आ गया। चलिए जब समझ में आ गया तो यहाँ से यहाँ क्या हो गया कट गया। अब मेरे भाई देखते हैं हम कि भुजा का स्क्वायर कितना है, भुजा का भुजा दिए हुए चौदह यानी चौदह का स्क्वायर हो गया। अब पाई आर, लेकिन हम लोग को यहाँ पर आपको मालूम होना चाहिए कि अर्धवृत्त के लिए आर का होना जरूरी है। अब आर हम कैसे निकालेंगे तो इसके लिए आप टेंशन नहीं रहे, आप पूरी तरह से हड़बड़ाए नहीं, गड़बड़ाए नहीं, मैं आपके साथ हूँ। अब देखिए मेरे भाई ये तरह ये क्या हो, ये जो अर्धवृत्त आपको दिख रहा है और ये पूरा पार्ट जो है कि ये वर्ग का साइड है, तो हम कह सकते हैं कि वर्ग का पूरा जो साइड है वो अर्धवृत्त के व्यास का काम कर रहा है। अर्धवृत्त के किसका काम कर रहा है, व्यास का काम कर रहा है। आपको मालूम होना चाहिए, जैसे मान लिया जाए कि ये वृत्त है और ये वृत्त के जो होता है व्यास जो होता है एक वैसी रेखा होती है जिसका दोनों छोर वृत्त के परिधि पर हो और साथ ही साथ वह रेखा जो होती है वृत्त के केंद्र से होकर गुजरती है। व्यास का डिफिनेशन तो यही होता है। तो जब ये आधा हो गया तो इसका मतलब ये हुआ कि ये व्यास हो गया ना, ये जो लाइन है ये आपके सामने दिखता होगा व्यास हो गया। उसी तरह से यदि आप फिगर को इग्नोर कर दें इतने को, तो इतना फिगर देखेंगे तो ये इसका क्या हो गया, व्यास हो गया। और व्यास के लिए फार्मूला टू आर बराबर आपका कितना दिए हुए चौदह, तो आर बराबर दो सत्य चौदह यानी आर का वैल्यू कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। इतनी बात समझ गए। तब हम यहाँ पर क्या करें, सात जो है इसका स्क्वायर हो जाएगा, हो जाएगा ना, इतना बात तो समझ में आ गया। अब ये चौदह का स्क्वायर होता है मेरे भाई एक सौ छियानवे, और पाई का वैल्यू हम लोग जो है कंसिडर करते हैं बाईस बटा सात या कहीं कहीं पर थ्री पॉइंट वन फोर होता है, और थ्री पॉइंट वन फोर होता है वो ऑलरेडी क्वेश्चन में चर्चा कर दिया जाता है। थ्री पॉइंट वन फोर लें या बाईस बटा सात लें, दोनों से अगर चलेंगे तो स्थिति हम वही पहुंचेंगे जो आंसर का सही तरीका है। तो यहाँ पर क्या होता है, थ्री पॉइंट वन फोर लेने से क्या होता है कि कटने में कैलकुलेशन में कहीं पर आसानी होता है। कब, जब ऑलरेडी क्वेश्चन में चर्चा कर देता है कि पाई का मान थ्री पॉइंट वन फोर लिया जाए तब, ठीक है। तो चलिए अब बाईस बटा सात यानी सात गुने सात हो गया, इतना बाईस सात से सात इंड हो गया। अब ये हो गया आपके सामने एक सौ छियानवे, बाईस सत्ते क्या हुआ एक सौ चौवन, बाईस सत्ते क्या हुआ एक सौ चौवन, सात दूनी चौदह के चार हाथ रहा एक, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह। अब इस तरह से इसको लेस कर देंगे, छः में से चार गया दो और ये आपका हो गया उन्नीस पंद्रह यानी चार, यानी हम कह देंगे इसका एरिया निकाल रहे हैं तो बयालीस सेंटीमीटर स्क्वायर जो होगा मेरे दोस्त इसका आंसर आ गया। इतनी बात समझ में आया कि नहीं आया? तो इस तरह से आज की क्लास का सबसे पहला क्वेश्चन मैंने आपको बना दिया काफ़ी आसानी वे में। उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे, कहीं पर किसी तरह का यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा और उम्मीद है कि आगे भी मैं नहीं होने दूंगा कि किसी तरह का कोई क्वेश्चन आपके माइंड में बोझ दे, आपके माइंड को परेशान करे, ठीक है। तो चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लें, इसे आप उतार लें। आर को हम लोग व्यास को कैसे आर के रूप में समझा और वहाँ पर उसका वैल्यू are निकाला, ये चीज़ का समझना ही बहादुरी है। और यही चीज़ को यदि कंसेप्ट को अच्छे से समझ जाते हैं तो समझिए कि क्वेश्चन आपके लिए बनना काफ़ी आसान है। तो इस वे में इसका आंसर आया एक सौ छियानवे में से जब एक सौ चौवन जागा, छः में से चार गया दो जागा और नौ में से पाँच गया चार और एक में से एक गया जीरो, इस तरह से बयालीस सेंटीमीटर स्क्वायर इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल आ गया, ठीक है। चलिए इसका स्क्रीनशॉट कर लें या नोट कर लें। अगले क्वेश्चन की तरफ हम क्वेश्चन नंबर दो की तरफ जा रहे हैं। चलिए भाई, उम्मीद है कि आप समझ गए हो। आप क्वेश्चन नंबर दो क्या कहता है उसके बारे में हम लोग देखने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर दो में कितना पावर है, कितना दम है। किसी जिस तरह से अभी माइंड लगाएं कि हम लोग एक साइड को पूरी तरह से व्यास के रूप में कन्वर्ट समझा, उसी तरह से यदि हम माइंड लगाएंगे तो ये क्वेश्चन भी आपके सामने बन जाएगा। ये क्वेश्चन में मेरे भाई, ये क्वेश्चन क्या था कि एक वर्गाकार आकृति है और उसमें क्या-क्या दे रखा वो चीज़ देखें। एक वर्गाकार रुमाल पर नौ वृत्ताकार डिजाइन बनाए जाते हैं, जैसे नौ वृत्ताकार एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये ठीक है, सब वृत्ताकार का डिज़ाइन जो है बिल्कुल सेम है। मेरे से तो क्वेश्चन में यहाँ पर फिगर में थोड़ा कोई बड़ा कोई छोटा हो गया है, लेकिन मैं आपको कह देना चाहता हूँ कि जितना भी डिज़ाइन यहाँ पर बना है सभी वृत्त जो है बिल्कुल जो है इक्वल है। ऐसा मत समझिएगा कि ये कुछ है ये कुछ है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गया। नौ वृत्ताकार जो है, जो है नौ, एक वर्गाकार रुमाल पर नौ वृत्ताकार डिजाइन बने हैं। ऑलरेडी क्वेश्चन में मैंने स्ट्रक्चर में ड्रा कर दिया, बन गया, जिनमें प्रत्येक की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है। बाबू मेरे, प्रत्येक की जो त्रिज्या है वो कितना सेंटीमीटर है, सात सेंटीमीटर। ये भी सात होगा, ये भी सात, ये भी सात, ठीक है। क्योंकि त्रिज्या का मतलब होता है कि वृत्त के केंद्र से परिधि तक की दूरी को हम लोग त्रिज्या कहते हैं। तो अब कहता है कि रुमाल के शेष भाग का एरिया ज्ञात करें, रुमाल के शेष भाग, तो रुमाल का शेष भाग का एरिया यही हुआ, ये वाला एरिया मेरे को ज्ञात करना, रुमाल के शेष भाग का एरिया ज्ञात करें, ठीक है। रुमाल के शेष भाग का एरिया ज्ञात करें, ठीक है, रुमाल के शेष भाग का एरिया। अब देखो यहाँ पर क्या हम लोग देखते हैं, कैसे हम लोग रुमाल के शेष भाग का एरिया को निकालते हैं, उसके लिए हम लोग कहाँ से चलना शुरू करेंगे, कैसे हम लोग बनाएंगे, मेरे पास क्या हथियार है और उस हथियार से हम कैसे सफ़र करें जो आसानी से हम जो है आंसर का शिकार कर लें, किसी तरह से आंसर के पास हमें पहुंचना है। उसके लिए टर्म सबसे पहला आपके सामने दिया गया है फिगर, और दूसरा टर्म दिया गया है कि इस फिगर का जो जितना वर्गाकार जो रुमाल है उसमें जो है नौ वृत्ताकार जो है डिज़ाइन बनाया गया और उसमें एक वृत्त की त्रिज्या सात सेंटीमीटर, अगला का भी सात, अगला का भी सात, ठीक है। ऑलरेडी चर्चा मैंने कर दिया है कि जितना भी वृत्त इसके अंदर बना है सब जो है बिल्कुल इक्वल स्ट्रक्चर का है, मुझसे आगे पीछे हो गया, लेकिन आप ऐसा मत करिएगा, ठीक है, हो सकता है। चलिए अब यहाँ पर देखें कि यहाँ पर बाबू मेरे यहाँ पर जो क्या है कि रेडियस इसका सात सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि यदि कोई वृत्त है और वृत्त का ये केंद्र होता है, बीच का बिंदु जो होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, केंद्र कहते हैं, और केंद्र से परिधि तक की दूरी को हम लोग क्या कहते हैं, रेडियस कहते हैं, जिसको एबीसीडी के स्मॉल are से इंडिकेट किया जाता है। इतनी बात समझ में आ गया। तो वहीं पर क्या बोलता है कि इसका जो स्मॉल are है मेरे दोस्त, तो ये क्या है, सेवन है, और इसका यदि व्यास एक आर इधर से अगर जोड़ दें तो यही नाम इसका पड़ जाएगा, क्या नाम पड़ जाएगा, व्यास पड़ जाएगा। इसका नाम क्या पड़ जाएगा, व्यास। और यह जब स्मॉल are, ये आर का वैल्यू जब सात है और जब ये टू are में बदलेगा तो ये पूरा कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। इतनी बात समझ में आया कि नहीं आया? उम्मीद है कि यह प्रोसेस को आप समझ गए होंगे। यानी टू are, एक आर अगर दिया हुआ है सात, तो टू are का वैल्यू हो गया चौदह, और टू are बोले तो हम लोग हिंदी में व्यास के रूप में नामकरण देते हैं। इतना समझ गए। जब आप इतना समझ गए मेरे दोस्त, तो ये सात, तो ये भी क्या होगा, सात। तो यहाँ से यहाँ तक का अगर दूरी हम सफर देखें तो पूरी तरह से ये कितना हो गया, फोर्टीन हो गया। यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया, फोर्टीन, यानी चौदह। तो एक वृत्त का भाग चौदह, दूसरा कितना अट्ठाईस और तीसरा कितना बयालीस। यानी हम कह सकते हैं कि यहाँ से यहाँ तक फोर्टीन और फिर जो है यहाँ से यहाँ तक फोर्टीन और फिर जो है यहाँ से यहाँ तक फोर्टीन। तो इस तरह से जब हम चौदह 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 को जब हम लोग जोड़ेंगे तो इस तरह से आप जोड़ने के बाद जो है आपका पूरा जो है बयालीस आएगा। पूरा क्या आएगा, बयालीस। इतनी बात समझ में आया कि नहीं आया? और जो बयालीस आएगा मेरे भाई, वो पूरी तरह से एक वर्ग का साइड कहलाएगा। एक वर्ग का क्या कहलाएगा, साइड। जब एक वर्ग का साइड मिल जाएगा तब हमारा सोच ये होना चाहिए कि पूरे वर्ग के एरिया में से हम जितना भी नौ वृत्ताकार अगर बन रहा है वृत्त, तो उसका एरिया घटा देंगे तो यही डॉट्स वाला जो एरिया है, जो बचा खुचा माल है, जो बचा खुचा यहाँ पर चीज़ दिख रहा है, वही आपका क्या निकल जाएगा, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, यानी शेष बचा हुआ भाग का क्षेत्रफल निकल जाएगा। उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे, कहीं पर किसी तरह का कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं होना चाहिए। मैं क्या कह रहा हूँ एक बार फिर से मैं बता देता हूँ कि आपके सामने एक वर्गाकार रुमाल है जिस पर नौ वृत्ताकार डिजाइन बनाया हुआ है और उसमें एक वृत्त की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है। तो बताना है कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है। तो उसके लिए हमने क्या कंसेप्ट लिया कि त्रिज्या आर सेंटीमीटर सात है, तो इसमें यदि हम सात को हम व्यास एक वृत्त का कर दें तो वो चौदह हो जाए। और इस तरह से जब लाइन बाय लाइन देखेंगे तो चौदह, अट्ठाईस और बयालीस हो गया, और ये बयालीस जो हो गया पूरी साइड बदल गया, पूरा साइड, यानी इधर भी आ जाएगा कितना बयालीस हो जाएगा, इधर भी कितना बयालीस और इधर भी कितना हो जाएगा बयालीस आ गया। तो इससे अंदाज़ा मेरे पता चल गया कि हम रेडियस के माध्यम से रेडियस को पकड़ के हमने उसके वर्ग के साइड को पकड़ लिया, यानी हम रेडियस के माध्यम से, हम त्रिज्या के माध्यम से हम एक वर्ग की भुजा को निकालना हमारे लिए आसान हुआ। तो अब कहता है छायांकित भाग का क्षेत्रफल, या आपके सामने क्वेश्चन में लास्ट कह रहा है कि रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल। तो अब हम लोग यहाँ पर बनाना शुरू करेंगे कि रुमाल के शेष भाग, रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल ना, शेष भाग का क्षेत्रफल, रुमाल का शेष भाग का क्षेत्रफल के लिए क्या कंसीडर करेंगे। हमारा माइंड ये होना चाहिए मेरे भाई कि पूरी तरह से वर्ग का एरिया में से नौ वृत्त का, वृत्त का एरिया को घटा देते हैं तो यही जो आएगा वो आपके सामने पूरी तरह से छायांकित भाग का क्षेत्रफल, या हम कह सकते हैं रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल। उम्मीद है कि समझ गए होंगे। यदि समझ गए तो आइए मेरे साथ बनाइए। तो यानी रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल के लिए कि वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल, ठीक है, और माइनस जो होगा नौ वृत्त का क्षेत्रफल, नौ वृत्त का क्षेत्रफल, नौ वृत्त का क्षेत्रफल होगा। वर्ग के क्षेत्रफल में से माइनस नौ वृत्त का क्षेत्रफल, इतना आप कर लेंगे। जब इतना कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए वर्ग का क्षेत्रफल होता है मेरे भाई भुजा का स्क्वायर होता है, ठीक है, इतना कर लेंगे। अब नौ वृत्त का क्षेत्रफल यानी एक वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, तो नौ वृत्त का क्षेत्रफल नौ गुने पाई आर स्क्वायर, तो एक वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. इतना तो करने में किसी तरह कोई प्रॉब्लम ना होगा। जब ना होगा तो एक भुजा जो इसका आया मेरे भाई वो आपको बयालीस आया, ठीक है, बयालीस का स्क्वायर और नौ गुने, अब पाई का वैल्यू बाईस बटा सात, ऑलरेडी चर्चा में था कि रेडियस का वैल्यू सात था तो सात गुने क्या हो गया सात, सात से सात इंड हो गया, बयालीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपको बताना है, चालीस का स्क्वायर सोलह सौ और उसके बाद जो है बयालीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपको यदि नहीं मालूम तो आप यहाँ पर कर लिया, दो का स्क्वायर चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह के छः हाथ भरा एक, चार का स्क्वायर यानी सत्रह सौ चौंसठ, बयालीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा सत्रह सौ चौंसठ। अब माइनस जो है इस तरह से इसको घटाएंगे, बाईस सत्ते चौवन्ना से नौ गुने एक सौ चौवन, ठीक है। अब यहाँ पर सत्रह सौ चौंसठ माइनस एक सौ चौवन से नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, एक सौ चौवन को नाइन से नौ चौके छत्तीस के छः हाथ में रहा तीन, अब पंद्रह नौ एक सौ पैंतीस से तीन एक सौ अड़तीस हो जाएगा, ठीक है। अब इसको जब घटाएंगे तो चौदह में से छः गया आठ, ये बच गया पंद्रह में से आठ गया सात, ये बच गया सोलह में से तेरह गया तो तीन बचा, यानी इतना सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। बात समझ में आया? शेष भाग का क्षेत्रफल जो है हमेशा सेंटीमीटर स्क्वायर में आता है या वर्ग सेंटीमीटर में आता है, और आयतन जो होता है घन सेंटीमीटर या क्यूब के रूप में आता है। उम्मीद है कि आप प्रोसेस को समझ गए होंगे। यदि लैंग्वेज की बात को आप समझ गए तो फिर आसानी वे में आप कैलकुलेशन पावर आपका अच्छा है तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन को आप निकाल सकते हैं, बना सकते हैं, आप चुटकी भर में उसे टेंशन फ्री हो सकते हैं। समझ में बात आई? उम्मीद है कि आ गई होगी। तो इस प्रोसेस से ही हम जितना भी इस चैप्टर में छायांकित भाग का मांगेगा तो यही पहलू से चलेंगे, यही कदम से चलेंगे, तो आसानी वे में हम आंसर के पास पहुंच जाएंगे। और यदि ऐसे वे में आप नहीं चलेंगे तो फिर आपके सामने काफ़ी कठिनाई होगा, काफ़ी मुश्किल होगा। इसलिए आपको इस चीज़ को आपको समझना है।
उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे, किसी तरह का कोई टेंशन यहाँ तक नहीं हुआ होगा। चलिए तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें या इसे जल्दी से नोट्स कर लें, ठीक है। अब हम लोग अगला क्वेश्चन के पास आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन एंड हो गया, इसलिए इसका काम फिगर को हटा दें यहाँ पर। अब हम लोग अगले क्वेश्चन के पास आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, <clears throat> क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर क्या है, तीन। आपको दिखता होगा, बोर्ड के ऊपर दिख रहा होगा, ये एक इस, इस तरह का फिगर है, ये इसका नाम ए है, बी है, सी है और डी है, ठीक है। ये आ गया, ठीक है, ये आ गया, इतना बात समझे। तो याद रहे मैं आपको बताने वाला हूं मेरे दोस्त कि क्या है ना कि मैं आपको इसमें बताने ये बात बोल रहा है कि इसके छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो आपको जैसे फिगर में दिखता होगा कि यह जो फिगर है ए बी सी डी है, यह जो बनावट है, आकृति है, चित्र है, यह एक वर्ग को इंडिकेट करता होगा। किसको इंडिकेट कर रहा है, वर्ग को, ठीक है। तो वर्ग को इंडिकेट कर रहा है तो इसका मतलब सभी भुजा बराबर प्रत्येक को 90 डिग्री का, ये माइंड में तो आपको सेटअप हो गया। जब हो गया तो यहाँ पर इस तरह का एक पार्ट और यहाँ पर इस तरह का पार्ट है, यहाँ पर इस तरह का, यहाँ पर इस तरह का। अब इसको हम क्या माने, या त्रिभुज माने या हम लोग और कोई माने। आप यहाँ पर ध्यान दें कि इसको हम लोग क्या त्रिभुज माने या हम लोग कोई और चीज माने। ऑलरेडी मालूम होना चाहिए कि त्रिभुज का जो है स्ट्रक्चर इस तरह से होता है, लेकिन अगर इसी तरह में इस तरह का स्ट्रक्चर आ जाता है <coughs> इस तरह का स्ट्रक्चर अगर आ गया यहाँ पर ये, तो इसी का नाम होता है मेरे भाई चतुर्थांश। इसी का नाम क्या होता है, चतुर्थांश होता है। और याद रहे कि चतुर्थांश जो पार्ट होता है वो वृत्त के अंदर से ही निकलता है। वो जो चतुर, जैसे मान लिया जाए कि ये वृत्त है, ठीक है, और ये वृत्त का ये पार्ट हो गया, बीच से हम इसको डिवाइड, एक इधर से डिवाइड, तो ये जो पार्ट आपके सामने दिख रहा है, शो कर रहा है, इसी एक पार्ट को हम लोग चतुर्थांश के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं, चतुर्थांश। <clears throat> तो आपकी आकृति वाले क्वेश्चन में, त्रिज्याखंड से रिलेटेड क्वेश्चन में जो अभी आप पढ़ रहे हैं, तो वहां पर चतुर्थांश का चैप्टर में चर्चा है कि चतुर्थांश होता है क्या, ठीक है। तो वृत्त का ए, एक जो चौथा भाग को ही हम लोग चतुर्थांश कहते हैं। तो यहाँ पर देखेते हैं आप कि एक भाग इधर से निकालते हैं तो ये वृत्त का ही एक पार्ट होता है और वह पार्ट को हम लोग चतुर्थांश के नाम से जानते हैं। लेकिन स्ट्रक्चर में आप देखेंगे इस तरह का कभी भी स्ट्रक्चर नहीं रह सकता है। यह स्ट्रक्चर का बनावट जो होगा मेरे दोस्त यही तरह रहेगा, इस तरह का बनावट रहेगा, ठीक है, यही। तो ये पार्ट को हम लोग क्या कहते हैं, चतुर्थांश कहते हैं। तो आपको मालूम होना चाहिए कि एक वृत्त का एरिया जो होता है पाई आर स्क्वायर होता है। चतुर का मतलब चार, चतुर का सेंस आप समझिएगा चार, तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल जो हो जाएगा, एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर बटा फोर। पाई आर स्क्वायर क्या होगा, फोर होगा। इतनी बात समझ में आया। तो उस तरह से यदि आप इतनी बात को समझ गए, चतुर्थांश पहलू को आप जानकारी ले लिया, तो अब हम देखते हैं कि एक वर्ग में इस तरह का स्ट्रक्चर जो आपके सामने चेहरा है वो चार है। कितना चेहरा है, चार है। यानी हम कह सकते हैं एक वर्ग के अंतर्गत में चार ठो क्या है, चतुर्थांश है। एक वर्ग के अंतर्गत में कितना चतुर्थांश है, तो हमारा सोच ये होगा पूरा वर्ग का एरिया में से हम एक, और इसमें बीचों बीच में एक वृत्त भी है, इसके बीचों बीच में क्या है, एक वृत्त जिसका सेंटर है ये। तो हम क्या सोच होना चाहिए, पूरी तरह से एक वर्ग के एरिया में से चार चतुर्थांश का एरिया और माइनस वृत्त का एरिया कर देंगे तो पूरी तरह से छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकलेगा, जो शेष भाग का क्षेत्रफल इस तरह से डॉट डॉट लाइन में ये जो लाइन पार रखे यही का एरिया निकलेगा। उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। चतुर्थांश का पहलू आपको ज़्यादा माइंड में टेंशन नहीं देगा। चलिए अब हम लोग इस पर बनाना शुरू करते हैं। आइए आप मेरे साथ बने रहे। अब हम लोग कैसे इसको बनाते हैं वो चीज़ को मैं बताने जा रहा हूँ। देखो अब इसमें क्या है कि भुजा चार सेंटीमीटर, इसका जो भुजा है वो मेरे दोस्त कि चार सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो इसका मतलब सब चार होगा, क्योंकि वर्ग का चर्चा है तो सभी भुजा बराबर होगा। तो ये भी क्या हो गया, चार सेंटीमीटर। इतना तक तो समझने में कोई परेशानी नहीं हुआ। अब अगला क्वेश्चन कहता है कि इसके प्रत्येक कोने एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त का चतुर्थांश काटा गया। आप देख रहे हो कि यहाँ पर भी एक वृत्त का चतुर्थांश यहाँ पर काट दिया गया, यहाँ पर, लेकिन प्रत्येक कोना एक सेंटीमीटर, ये भी एक, ये भी एक, ये भी एक, ये भी एक, और ये भी एक हो गया, ये भी एक, ये भी एक, ये भी एक। बात समझ में आया? तो चतुर्थांश हो गया, ठीक है, एक, एक सेंटीमीटर चतुर्थांश काटा गया, यानी चतुर्थांश का जो रेडियस है वो कितना आया, एक सेंटीमीटर। इतना बात तो समझ में आ गया। आगे क्वेश्चन कहता है तथा बीच में दो सेंटीमीटर व्यास वाला एक वृत्त भी काटा गया, और इसमें बीच में दो सेंटीमीटर व्यास वाला जो है, इसका जो व्यास है दो सेंटीमीटर एक वृत्त भी काटा गया, ठीक है। आगे क्वेश्चन कहता है तो आकृति में वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करें। वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल, तो हम कह सकते हैं कि वर्ग के शेष भाग का एरिया, शेष भाग का क्षेत्रफल, शेष भाग का क्या निकालना है, क्षेत्रफल निकालना है। तो हमारा नियम ये होना चाहिए, हमारा मेथड ये होना चाहिए, पूरी तरह से हम वर्ग के एरिया में से चार चतुर्थांश का हम लोग क्या करें, क्या करें, वर्ग के एरिया में से चार चतुर्थांश के एरिया को घटा दें, और साथ ही साथ हम लोग वृत्त का एरिया जो इसके अंतर्गत है उसमें हम लोग इसका घटा दें। आप देखेंगे चतुर्थांश जो यहाँ पर चार है उसका जो त्रिज्या एक सेंटीमीटर, ये भी एक सेंटीमीटर, ये भी एक सेंटीमीटर, और अंदर जो केंद्र में ये पूरे वर्ग के अंदर बीचों बीच में एक वृत्त है उसका जो व्यास दे रखा दो सेंटीमीटर, तो उसका जब व्यास मालूम हो तो त्रिज्या मालूम होना आसान है। जब व्यास आपके सामने है मेरे भाई, व्यास इसका कितना, वृत्त के अंदर, वर्ग के अंदर जो वृत्त है उसका व्यास है दो सेंटीमीटर, यानी टू आर बराबर दो, तो आर बराबर आपके सामने क्या हो गया, एक सेंटीमीटर। यह जो आर हो गया इसका वैल्यू आया एक सेंटीमीटर, है ना, वर्ग के अंदर तो हम कह सकते हैं कि वर्ग का एरिया, यानी हम इस तरह का फिगर देख सकते हैं, वर्ग का एरिया, वर्ग का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल और माइनस में जो हो जाएगा ये चतुर्थांश का क्षेत्रफल, चार चतुर्थांश है तो चार चतुर्थांश का क्षेत्रफल, चार चतुर्थांश का का क्षेत्रफल और प्लस जो हो जाएगा आपके सामने वृत्त का क्षेत्रफल, प्लस वृत्त का क्षेत्रफल हो जाएगा, प्लस वृत्त का क्षेत्रफल। इतनी बात समझ में आया कि नहीं आया? मैं ये क्या कह रहा, कहना चाह रहा हूँ कि शेष भाग का क्षेत्रफल के सेंस में वर्ग एबीसीडी का क्षेत्रफल जो वर्ग है और माइनस चार चतुर्थांश का, चार चतुर्थांश है इस तरह से, तो एक चतुर्थांश का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर बटा फोर होता है, तो चार चतुर्थांश चार गुने पाई आर स्क्वायर बटा फोर होता है, तो प्लस वृत्त का क्षेत्रफल, या आप ऐसे ना कह के आप माइनस चार चतुर्थांश का क्षेत्रफल और माइनस वृत्त का क्षेत्रफल भी आप कर सकते हैं, किसी तरह का कोई टेंशन आपको नहीं होगा। अब देखिए, अब मेरे भाई वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा का स्क्वायर, ठीक है, वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा का स्क्वायर, हम यहाँ पर नामकरण करते हैं। और चार चतुर्थांश यानी एक चतुर्थांश का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर बटा फोर होता है, ठीक है, अब प्लस जो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर होता है, इतना बात आप ध्यान देंगे। अब फोर से फोर क्या हो गया, कट गया। आपके सामने जो है चार सेंटीमीटर चर्चा कर दिया, वर्ग का एक साइड है यानी भुजा है, तो यहाँ पर चार का स्क्वायर हो गया ही, अब माइनस हो गया यहाँ पर पाई आर स्क्वायर। लेकिन आप ध्यान दें कि यहाँ पर जो पाई आर स्क्वायर है ये चतुर्थांश का रेडियस दिया हुआ, और ये जो वृत्त का क्षेत्रफल है इसका रेडियस कितना है, ये बीच वाला रेडियस। आप जल्दीबाजी में ना कर दें, यहाँ पर तो ऑलरेडी दोनों का रेडियस सेम है, इसलिए कि ऑलरेडी क्वेश्चन में इसका व्यास दो था तो रेडियस भी एक आया, इसमें एक चतुर्थांश का रेडियस एक दिया हुआ था, लेकिन आपको समझने के लिए दोनों का तो अभी आर सेम हो जाएगा, लेकिन कहीं कहीं पर हम लोग जो है यहाँ चतुर्थांश का आर वन के रूप में भी मान, मान सकते हैं, और यहाँ पर जो है वृत्त जो है इसके अंदर उसको are to मान लेंगे, ताकि दोनों का एरिया रेडियस जो होगा डिफरेंस होगा, फिर आसानी वे में हम पता चलेगा, कॉमन आप ले लीजिएगा, जिस वे में क्वेश्चन क्या हो जाएगा आपका बनाने का नियम गलती हो जाएगा यदि रेडियस समान रहे नहीं रहे तब बता रहे हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हो गया पाई हो गया, ठीक है, पाई हो गया यहाँ पर बाबू, और आर का वैल्यू आपको देखते होंगे कि यहाँ पर जो चतुर्थांश पाई आर स्क्वायर यानी एक सेंटीमीटर है, तो यानी एक का स्क्वायर एक होता है, उसी तरह से पाई हो गया, और ये आर स्क्वायर इसका त्रिज्या जो वृत्त के अंदर वर्ग के अंदर जो वृत्त था उसका व्यास दो था, तो इसका त्रिज्या एक हो गया, ये भी एक, कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। तो चार का स्क्वायर सोलह, और यहाँ पर आप देखते होंगे, क्या देखते होंगे कि पाई पाई जुड़ गया तो क्या हो गया, टू पाई हो गया, यानी सोलह माइनस टू गुने बाईस बटा क्या हो गया, सात आ गया। इसका जब एलसीएम लेंगे बाबू तो सात आ गया, सोलह सत्ते हम जब जोड़ेंगे तो शायद होता है एक सौ बारह, और बाईस दूनी चौवालीस बटा इतना हो जाएगा, तो एक सौ बारह में से चौवालीस चला जाएगा, बारह बारह में से चार गया आठ हो गया, ग्यारह में से चार गया आपके सामने सात हो बटा अठहत्तर बटा सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर इसका क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा। इस वे में आप बना लेंगे, कहीं पर किसी तरह का कोई टेंशन यहाँ तक आपको समझने में नहीं होना चाहिए। काफ़ी आसानी वे में मैंने ये क्वेश्चन पर चर्चा कर दिया, किसी तरह का कोई भी बोझ आपको ये क्वेश्चन नहीं दिला सकता।
देखिए चीज को कैसे निकालते हैं, कैसे क्वेश्चन को अरेंजमेंट करते हैं, वो चीज बताया, जिसके साथ आपके सामने यह क्वेश्चन भी पूरी तरह से बनना आसान हुआ, कहीं पर कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। 112 में से 12 में से 4 गया 8, और ये बच गया आपका 10 में से 4 गया 6, सॉरी यहाँ पर 7 ना होके यहाँ पर 6 होगा, ठीक है। सिक्स पॉइंट एट अड़सठ बटा सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर, इसको और थोड़ा सा स्टेप बढ़ा सकते हैं, सात छः का बयालीस, सात नवा तिरसठ भी कर सकते हैं, पाँच बचा, और उसी तरह से इसको नौ नाइन पॉइंट जो होगा समथिंग आएगा, नौ पाँच बचेगा, नौ सते सात सत्ते उनचास आ जाएगा, nine point seven centimetre square, ठीक है। इस तरह से इसके स्टेप को हम लोग थोड़ा सा और जो है बढ़ा भी सकते हैं, डेसिमल के रूप में भी कर सकते हैं या इतना रूप में भी कर सकते हैं, किसी तरह कोई टेंशन आपको यहाँ तक नहीं होने चाहिए। चलिए आज की क्लास में हम लोगों ने तीन क्वेश्चन को देखा और तीनों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट था, जो आपके एग्जाम के लिए भी और एक अच्छे समझ के लिए भी, एक छायांकित भाग से रिलेशन के लिए भी, ठीक है। उम्मीद है कि अब कोई भी छायांकित भाग का क्वेश्चन आपको ज़्यादा टेंशन नहीं देगा। कैसे हम लोग रेडियस से हम लोग क्या कहते हैं साइड को पता करते हैं और या हम लोग साइड से रेडियस को पता करते हैं, वो कंसेप्ट आपको समझना आसान हुआ होगा। फिर हम लोग कल मिलेंगे एक नए क्वेश्चन के साथ, एक नए टाइप के साथ। तब तक के लिए पूरे अच्छे वे में आप अपने पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, आप अपने जो है क्या कहते हैं फ्यूचर पर ध्यान दीजिए, आप अपने मैथ के प्रोग्रेस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। उम्मीद है मेरे भाई कल मिलेंगे। आज के क्लास के लिए बाय। यदि क्लास अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट करना आप नहीं भूलें।